Hello students, my name is Geetanjali Andheriya, welcome to Step Up Academy. याद करिए मैं आपको पढ़ा रही थी शिशुलालनम्। जी हाँ, आपने पिछले दो वीडियो देखे होंगे जिसमें शिशुलालनम् राम के पुत्र लव कुश जो कि राम के दरबार में रामायण सुनाने आए हैं, वाल्मीकि कृत रामायण, और जब लेकिन सुनाने से पहले ही राम उन दोनों को देखकर ऐसा उनको प्रतीत होता है कि जैसे ये मेरे ही पुत्र हों। और जब उनके परिवार का वर्णन पूछा जाता है या उनके वंश का पूछा जाता है, परिवार का पूछा जाता है, तो वो समझ जाते हैं कि ये दोनों मेरे ही पुत्र हैं और वो अपनी उनकी माता के बारे में सुनकर और अधिक पश्चाताप करने लगते हैं। तो ये शिशुलालनम् मतलब शिशुओं के प्रति जो प्रेम स्नेह उभर कर आया था, दोनों को गले लगाते ही जिनको हृदयग्राही स्पर्श हुआ था, ये पाठ हमने कंप्लीट किया था। और मैंने आपसे कहा था कि पाठ तभी पूर्ण होगा जब पाठ के अभ्यास करवाए जाएंगे। तो आपका इंतजार समाप्त हुआ क्योंकि शिशुलालनम् का जो तृतीय पाठ आपका है इसका आज हम प्रश्न अभ्यास करेंगे। कितना पाठ हमने पढ़ लिया है, कितने अच्छे से हमने पढ़ लिया है, ये जानेंगे जब हम उसके एक पदेन, पूर्ण वाक्यन, प्रश्न निर्माण और भी जो भी व्याकरण आई हुई है वो हम जब बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो देर ना करते हुए आगे बढ़ते हैं और एक पदेन में आपका पहला प्रश्न है, कुश लवौ कम उपसृत्य प्रणमतः। hindi क्या होगी? कुश लवौ, कुश और लव, कम उपसृत्य किसके पास में आकर प्रणाम करते हैं? तो आपको भी पता है कि वो किसके पास आए थे, वो राम के पास में आए थे। तो रामम चूंकि कम दिया हुआ है इसलिए रामम द्वितीय एक वचन का यहाँ पर प्रयोग होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तपोवन वासिनः कुशस्य मातरम केन नामना आह्वयन्ति। तपोवन के निवासी अर्थात आश्रम में रहने वाले लोग कुश की माता को क्या कहकर पुकारते थे? तो क्या कहते थे? देवी। तो क्या कह के पुकारते थे? देवी। यहाँ पर हमें तृतीया का प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है। वयो अनुरोधात कहाँ लालनीयः भवति, मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं वो किसके लालनीय मतलब किसके योग्य होते हैं, उनका लालन पालन या उनसे स्नेह कौन करता है, मतलब जो वयो अनुरोधात कहाँ लालनीय, बचपन को लेकर कौन लालायत होते हैं, तो बाला बच्चे। केन संबंधेन वाल्मीकि लव कुशयोः गुरु, किस संबंध के कारण वाल्मीकि लव और कुश के गुरु हैं, किस कारण से वाल्मीकि को लव कुश का गुरु कहा गया था? तो याद करिए कि हमने कब पढ़ा था कि क्या कौन सा संस्कार हुआ था जब उनको लव कुश का गुरु, लव कुश उनके शिष्य बन गए थे, तो उपनयन संस्कार। मैंने आपसे कहा था मुंडन और जनेऊ संस्कार होता था और तब वो वही गुरु करते थे जो उन बच्चों के गुरु वाकई जिनके पास वो पहुंचे थे। तो उपनयनो उपदेशन, उपनयन की जो दीक्षा हुई थी उस कारण वो गुरु बन गए थे। अगला प्रश्न है, कुत्र लव कुशयोः पितु नाम ना व्यहयते, मतलब कहाँ पर लव कुश के पिता का नाम नहीं लिया जाता था? तो तपोवन में, वहां पर कोई भी <coughs> नाम नहीं लेता था राम का। तो तपोवने, तपोवने कुत्र वहीं आता है जहां सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है, तो कुत्र के स्थान पर जो शब्द आएगा उसमें भी सप्तमी का प्रयोग होगा।
आगे देखिए, अगला है अधोलिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषा लिखत। आपको नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में देना है, पूर्ण वाक्य का है ये। रामाय कुशलव्यो कंठास कंठाश्लेषस्य स्पर्शः कीदृशः आसीत्। राम के लिए कुश और लव का जो गले से लगने का जो स्पर्श हुआ वो किस प्रकार का स्पर्श था। थोड़ी देर पहले जब ये पार्ट ये शुरू करने वाली थी, ये शुरू हो रहा था हमारा प्रश्न अभ्यास, तब मैंने कहा था कि राम ने उन्हें गले लगाया, तब वो कैसा स्पर्श था। हृदयग्राही, हृदय में बसने वाला, हृदय में रहने वाला, हृदय को छूने वाला। तो वो जो था वो हृदयग्राही आसीत। आपको एक ही शब्द याद करना है, हृदयग्राही। आप देख सकते हैं रामाय कुशलव्यो कंठाश्लेष से स्पर्शा और कीदृशा की जगह हृदयग्राही आसीत ज्यों का त्यों। अगले प्रश्न की तरफ चलते, राम लव रामः लव कुशौ कुत्र उपवेश्य तुम कथयति। कहाँ बैठने के लिए कह देते हैं वो? तो वो सिंहासन पर बैठने के लिए कहते हैं, सिंहासन पर कि रामा कुशलव लव कुशौ स्व अंके। अच्छा, पहले वो कहते हैं सिंहासन पर वो बैठते नहीं, तो कहते मेरी गोद में बैठो, तो स्व अंके, स्व अंके उपवेश्य तुम कथयति, अपनी गोद में बैठने के लिए कहते हैं। बाल भावात हिमकरा कुत्र विराजते। बाल भाव से मतलब बचपन के, अपना बचपना दिखाते हुए हिमकर चंद्रमा कहाँ विराजमान है, तो कहाँ बैठे हुए हैं चंद्रमा बचपन की हरकतों के कारण। तो बाल भावात हिमकरा पशुपति मस्तके, पशुपति शिव जी के मस्तिष्क पर चंद्रमा विराजमान है। कुशलवयोः वंशस्य कर्ता कः। कुश और लव के वंश के कर्ता कौन हैं? तो सूर्य। तो क्या दिया था सूर्य का नाम यहाँ पर? कुशलवयो वंशस्य कर्ता भगवान सहस्र दिधिति, मतलब सूर्य, सहस्र दिधिति सूर्य को बोलते हैं। कुशलवयो मातरम वाल्मीकि के नामना अव्यवती। कुशलव की माता को वाल्मीकि क्या कहते थे? देखिए तपोवनवासी देवी कहते थे, पर वाल्मीकि जी उनको वधु कहते थे। कुशलवयो मातरम वाल्मीकि वधु नामना आह्वयति, वधु के नाम से पुकारते थे वाल्मीकि, मतलब सीता को सीता के नाम से वहां कोई भी नहीं पुकारता था। अगला प्रश्न है रेखांकित पदेशु, मतलब ये जो रेखांकित पद है यहाँ पर बोल्ड में किए गए हैं, ये रेखांकित पद किस कारण से आए हैं? तत्कारणम मतलब इसके आने का कारण बताइए कि यदि द्वितीय विभक्ति है, तृतीय विभक्ति है तो किस कारण से आई है। उदाहरण अनुसार निर्देशित, उदाहरण के अनुसार देखिए, जैसे इसमें लिखा है राजन, अंडरलाइन है, अलम अधिदाक्षिणेन, इसमें तृतीय का प्रयोग हुआ है, तो ये क्यों आया है? तो विभक्ति कौन सी प्रयोग हुई है? तृतीय, पर किस कारण से आई है? तो अलम। ये अलम क्या है? ये उपपद विभक्ति का प्रयोग है। जहां अलम होता है वहां तृतीय विभक्ति का प्रयोग आता है, उपपद विभक्तियों के साथ इनका प्रयोग होगा। रामः लवकुशौ आसनार्धम उपवेश्यति, यहाँ पर आसनार्धम द्वितीय का प्रयोग हुआ है, लेकिन किस कारण से हुआ है तो आप देखिए, अच्छा ठीक है, यहाँ से अपन अभी बताएंगे तो आपका पूरा आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ आते हैं, आसनार्धम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग है और ये द्वितीय है तो ये किस कारण से आया है, तो यहाँ पर जो उपवेश है, बैठने की जो बात की गई है उसके कारण यहाँ पर द्वितीय का प्रयोग हुआ है। धिक माम एव भूतम, धिक्कार है मुझको ही, तो माम में द्वितीय आई है, जहां पर धिक आता है, धिक्कार की बात होती है, वहां पर भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो धिक आने के कारण द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। अंक व्यहतम अध्यास्ताम सिंहासनम, सिंहासनम में भी द्वितीय का प्रयोग है, तो ये अध्यास्ताम जो दिया है असो के कारण हुआ है। अलमति विस्तरण, तृतीया का प्रयोग हमेशा अलम के कारण होता है, ध्यान रखिएगा। अलम कोलाहलेन, अलम अति विस्तरण, अलम विवादेन, जब भी आपको अलम आएगा वहां तृतीय विभक्ति का प्रयोग होगा। तो यहाँ पर अलम के कारण तृतीया आई है। रामम उपसृत्य, और जहां पर उप का प्रयोग होगा, चाहे वो उपवेश्यति हो और चाहे वो उपसृत्य हो, वहां द्वितीय का प्रयोग होगा। अब यहाँ पर आप आके इसके सीधे उत्तर देख सकते हैं। द्वितीय उपवेश के कारण, द्वितीय धिंग के कारण, द्वितीय ओस के कारण, और यहाँ पर तृतीय का प्रयोग अलम के कारण और द्वितीय उपसृत्य के कारण, मतलब उप होगा तो द्वितीय का प्रयोग होगा, तृतीया होगा तो अलम का प्रयोग होगा वहां पर, इसलिए तृतीया है। यथा निर्देशम उत्तर, निर्देश के अनुसार आपको उत्तर देना है। देखिए यहाँ पर जब ये इन्वर्टेड कॉमा होता है, ये यहाँ पर आपको पढ़ने योग्य होता है। प्रश्न आपका इससे संबंधित जो शुरू होता है वो आगे से होता है। जानाम्यहम तस्य नाम देवम, जानाम्यहम अर्थात जानामि अहम, जानता हूं मैं उनका नाम। अस्मिन वाक्ये कर्त पदम किम, कर्ता पद कौन है, जानता हूं मैं उनका नाम, तो जानता कौन है, मैं, तो कर्ता कौन हुआ, मैं, तो यहाँ पर जो कर्ता पद होगा वो आपका क्या होगा, अहम। अब अहम कैसे आया, तो आपको ये तोड़ते बनना चाहिए, या इसको आप ऐसे पढ़िए कि आप आराम से अहम निकाल पाए। जानामि अहम, जानता हूं मैं, तो जो जानता है कर्ता वही हुआ, तो अहम कर्ता हुआ और जाना भी यहाँ पर क्रिया है। अगला प्रश्न है, किम कुपिता एव भणति उत प्रकृति स्था, क्या वो क्रोधित में आकर, क्रोध में आकर बोलती हैं या फिर उत प्रकृति स्था, या फिर स्वाभाविक ही बोल देती हैं। तो ये बात जो हुई, अस्माद् वाक्यात हर्षिता इति पदस्य विपरीतार्थक पदम चित्वा लिखत, मतलब जो हर्षिता को लेकर यहाँ पर हर्षिता मतलब प्रसन्न, ठीक, तो इसका विलोम आया हुआ है यहाँ पर, कौन सा विलोम शब्द होगा जो यहाँ पर आया हुआ है, किम कुपिता, क्या क्रोधित होकर बोलती हैं या फिर स्वाभाविक ही बोलती हैं। तो प्रसन्न का विलोम क्या होगा, क्रोध।
तो यहाँ पर आप ये जो कुपिता है ये इसका विलोम है। अब आप कैसे पता लगा पाएंगे, तो आपको शब्द का अर्थ जानना जरूरी है। आपने देखा होगा कि एक एक पैराग्राफ के बाद मैंने आपको शब्दार्थ बताए थे, तो आपको ऐसे नहीं कि पेपर में शब्दार्थ नहीं आने हैं, हाँ बिल्कुल नहीं आते हैं शब्दार्थ, मैं भी नहीं कहूँगी कि आते हैं, बिल्कुल नहीं आते हैं। एक पदेन और पूर्ण वाक्यन भी नहीं आते हैं। लेकिन जब हमें ऐसे प्रश्न आते हैं उस समय जब हमें इनको एक दूसरे से विलोम या समानार्थी निकालना है, तो उस समय आप बताइए कि आपको शब्द के अर्थ तो आने चाहिए। तो एक बात बहुत ध्यान से, बहुत उसे याद रखिएगा, मैं इससे हटकर ही इससे संबंधित है लेकिन ऐसा कुछ लिखा नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यदि शब्दार्थ आपके पेपर में नहीं आने नहीं है तो आप शब्दों को छोड़ दें, उनके अर्थों को छोड़ दें, ये अच्छी बात नहीं है। एक पदेन पूर्ण वाक्य आपके पेपर में नहीं आने हैं लेकिन आप उनको भी छोड़ दें तो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि पठित गद्यांश या पठित पद्यांश में जो प्रश्न उत्तर बनाते हैं वो पठित गद्यांश और पद्यांश में पाठों के पीछे जो अभ्यास में दिए हुए हैं वही उठाकर रखते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा कि पाठ पढ़ने के बाद एक पदेन पूर्ण वाक्य पर भी गौर फरमाइएगा, क्योंकि वो आगे आपको काम में आ सकते हैं। जो आपको शब्दार्थ बताए गए हैं उन शब्दार्थों को भी आपको याद रखना है, क्योंकि ये शब्दों के अर्थ ऐसे में हमें काम में आते हैं। तो कुछ भी छोड़ना नहीं है, वो कैसे भी घुमा फिरा के आपको पूछ ही लिए जाते हैं। तो कुपिता यहाँ पर इसका वो विलोम शब्द हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। विदूषकः उपसृत्य आज्ञापयतु भवान, विदूषक पास आकर आज्ञापयतु भवान। अत्र भवान, यहाँ पर भवान जो है, इति पदम कस्मै प्रयोक्तम, किसके लिए प्रयोग हुआ है? तो पास आकर आज्ञापयतु भवान, आज्ञा दीजिए भवान, आप आज्ञा दीजिए। आपके किसके लिए आया है? विदूषक ने तो आज्ञा एक से ही मांगेंगे, वो भी राम से। तो रामाय क्यों? क्योंकि कस्मै चतुर्थी है, इसलिए राम के लिए, किसके लिए प्रयोग हुआ है? राम के लिए, तो राम की चतुर्थी यहाँ पर लगेगी। अगला है तस्मात् अंकः व्यवहितम अध्यास्ताम सिंहास सिंहासनम अत्र क्रियापदम किम। इस आ, मतलब इस अंक में, इस गोद में बैठिए, अध्यस्ताम सिंहासनम, तो यहाँ पर जो क्रियापद है वो क्या है? यहाँ पर जो अध्यस्त होना है, मतलब वहाँ उपस्थित जो होना है, ये आपका क्रियापद आएगा और इसके लिए भी आपको अर्थ की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ है अधोलिखित वाक्यानि कहा का कम का प्रति कथयति, किसने किससे कहा, किसने किससे कहने के लिए पाठ को पढ़ना समझना बहुत जरूरी है, तब जाके आप बता पाएंगे ये वाक्य किसने बोला था और किसके लिए बोला था।
सा व्यवधानम ना चारित्र लोपाय, आपके चरित्र में व्यवधान नहीं उत्पन्न होगा। किसने कहा था? राम ने। और किससे कहा था? लव और कुश, अर्थात उभौ, दोनों को। तो रामः और उभौ। फिर है किम कुपिता ए भणति उत प्रकृति स्था, क्या क्रोध में बोलती है या स्वाभाविक ही बोलती हैं? विदूषक ने बोला था कुश से, तो विदूषक कहा कुशम। जाना मैं हम तस्य नाम ध्येयम, जानता हूं मैं उनका नाम। तो ये किसने बोला था? कुशा ने, ये विदूषक ने पूछा था, तो ये राम ने पूछा था। तो यहाँ पर उन्होंने बोला तस्य द्वय नामनी, उनके दो नाम हैं। ये किसने कहा था? तो ये लव ने यहाँ पर, और उनके दो नाम हैं, ये विदूषक को बताया था। भयस्य अपूर्वम खलु नामधेयम, मित्र ये तो निश्चित ही नाम, तो राम ने ये विदूषक को बोला था। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ बैठ जाइए, आपके चरित्र पर कोई भी व्यवधान नहीं होगा। तो राम ने उभव दोनों को बोला था। विदूषक ने ही कहा था कि किससे? कुश से, कि क्या ऐसे ही बोलती हैं आपकी माता निर्दयी की स्वाभाविक रूप से या गुस्से में? जानता हूं मैं उनका नाम, तो कुश ने कहा था राम से कि मैं उनका नाम जानता हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा था ना क्या नाम, निर्दयी, तो वो कुछ नहीं बताया था। उनके दो नाम है, ये लव ने कहा था विदूषक से, भयस्य पूर्व ये राम ने कहा था विदूषक से। तो आप क्यों ये जान पाए? क्योंकि पाठ पढ़ पाए, उसका hindi अर्थ कर पाए, इसलिए आप समझ पाए कि इसको किसने कहा होगा। अब यहाँ पर मंजूषातः पर्याय द्वयं चित्वा पदानां समक्षम लिखत, दो दो पर्यायवाची आपको निकालना है। मतलब यहाँ पर हिम करके भी दो पर्यायवाची हैं, संप्रति के भी इस मंजूषा में दो पर्यायवाची हैं, समुदाचार के भी, पशुपत। लेकिन कैसे निकालेंगे? <clears throat> जब आप इन शब्दों के अर्थ जानते हो तो बताइए हिमकर किसको कहते हैं? <clears throat> हिमकर चंद्रमा होता है, संप्रति आज के लिए होता है, समुदार अच्छा आचार होता है। फिर यहाँ पर जाएं, पशुपति शिव जी होते हैं, तनय पुत्र होता है, सहस्त्रदीदी सूर्य को कहते हैं। अब देखिए, अब आप आसानी से यहाँ पर क्या कर पाएंगे, इनके निकाल पाएंगे पर्यायवाची। तो यहाँ देखिए हिमकर का चंद्रमा दिया हुआ है आप, और चंद्रमा को क्या कहते हैं? तो चंद्रमा को शशि कहते हैं। दूसरा निशाकर भी कहा जाता है चंद्रमा को, क्योंकि रात्रि में आता है ये। संप्रति मतलब आज, आज के लिए हम इदानीम भी कहते हैं और अधुना भी कहते हैं। समुदाचार अर्थात शिष्टाचार, तो एक तो शिष्टाचार हो गया, शिष्टाचार भी कहते हैं और सदाचार भी कहते हैं, तीन तीन हो गई है। चौथे नंबर पर पशुपति, तो शिव जी को पशुपति कहते हैं, चंद्रशेखर भी शिव जी को कहा जाता है। तनिया, तनिया यहाँ पर पुत्र के लिए कहते हैं, तो एक तो सुता पुत्र होता है, दूसरा पुत्र भी पुत्र।
फिर है सहस्रधि, तो यहाँ पर छठवें नंबर पर आपका सूर्य और भानु को भी सूर्य कहा जाता है। अब यहाँ पर आप देखिए आपको दो दो मिल जाएंगे। शशि निशाकर पहला पहला ये हटा दिया मैंने और ये हटा दिया। इसके बाद है इदानीम और अधुना, तो इदानीम क्या हमारा दूसरे नंबर पर था और अधुना भी दूसरे नंबर पर था। फिर है सदाचार और यहाँ पर शिष्टाचार, तो शिष्टाचार हो गया और यहाँ पर ये सदाचार हो गया, ये भी सही है। इसके बाद आता है शिवः और चंद्रशेखर, पांचवें नंबर पर सुतः और पुत्रः। आगे चलते हैं तो सूर्यः और भानु। तो आपने देखे होंगे कि सारे के सारे हमारे एकदम सही पहुंचे, और क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर शब्दों के अर्थ पहले ही समझ लिए थे। इसके बाद है विशेषण और विशेष्य पद। पाठ में बहुत विशेषण विशेष्य का प्रयोग हुआ है। शिलाख्या कथा है। उदात्त रम्य, आप बताइए उदात्त रम्य किसको कहा गया था? उदात्त रम्य कुशलव्यो, समुद्रचार, स्पर्श, प्रवास या कुटुंब वृत्तांत। अति दीर्घ किसके लिए हुआ था? लंबे समय तक प्रवास करना, तो यहाँ पर दो। समरूप कौन थे? समरूप था उनका, दोनों जो भाई थे उनका रूप एकदम समान था। हृदयग्राही स्पर्श था, स्पर्श के आगे हृदयग्राही। कुमारयोः समरूप कुटुंब वृत्तांत। अब देखिए यहाँ पर तुरंत हम पहचान सकते हैं कि हम क्यों गलत हो गए, क्योंकि आप जब इसकी तरफ जाएंगे विभक्ति की तरफ, तो कुमारियों में यहाँ पर द्विवचन का प्रयोग हुआ है, तो कुश लवयों में भी द्विवचन का प्रयोग होगा। तो कैसे हम अपनी गलतियां पहचान लेते हैं ये हमें समझ में आ गया कि जब भी विभक्ति का प्रयोग होता है और हम कोई गड़बड़ विभक्ति लगा रहे हो, वहां पर वो विभक्ति कार्य ही नहीं कर रही है, उत्तर में यदि नहीं आ रही है मतलब आप कहीं ना कहीं गड़बड़ जा रहा है। और हमने अपनी जो गलती थी अपन तुरंत पहचान गए कि नहीं, हमारा कुटुंब वृत्तांत जो समान था और ये कुश लवयोः क्या थे, दोनों कुमारियों। अब यहाँ पर आप देखिए उदात्त रम्य समुद्रचार, क्योंकि इसके सामने ही आया था, ये पहले ही आपको बता दिया था। अति दीर्घ प्रवास है, समरूप कुटुंब वृत्तांत है, हृदयग्राही स्पर्श है और कुमार यो कुश लव यो, दोनों कुमार अर्थात कुश और लव। तो गलतियां कैसे ऐसी पहचान में आती हैं। अब यहाँ पर संधि करना है और मैंने आपको बहुत सारे शब्द पहले भी बताए हुए हैं पाठ के साथ साथ ही। द्वयो और अपि, द्वयो और अपि, तो यो है विसर्ग है और फिर अपि आ, आ दिया हुआ है, तो यहाँ पर द्ववपि अवग्रह लगकर द्वौ और अपि, औ और आ मिलके आ बनाते हैं, द्ववपि।
यहाँ पर द्वयोपि। फिर हम आते हैं कहा धन अत्र। कहा धन अत्र में कोअत्र भी होता है। अनभिज्ञा और अहम इति धन आत्मना, तो ई और बड़ा मिलके क्या बनाते हैं, बड़ा या। वही अनभिज्ञो तो अनभिज्ञा, और यहाँ पर भी क्या आ जाता है आपका अवग्रह के साथ। अब यहाँ देखते हैं आप एक एक संधि के साथ आप देखेंगे तो देखिए आप द्वयो अपि, आप यहाँ पर अवग्रह नहीं क्योंकि यहाँ पर ठीक है रा, रा के साथ, ओके। द्वा और अपि तो द्वावपि, को अत्र अवग्रह यहाँ पर आया है तो यहाँ पर विसर्ग संधि के साथ है। अनभिज्ञों में भी अवग्रह आया है विसर्ग संधि के साथ है। और यहाँ पर इति धन आत्मना तो इत्यात्मना, तो यहाँ पर इत्यात्मना, ये देखिए दो और अपि जो है वो रा के उच्चारण यदि आ रहा है, देखिए पाठ के अनुसार रा मध्य में आ रहा है, मतलब वहां पर विसर्ग संधि है और रा के स्थान पर विसर्ग आया है और विसर्ग के स्थान पर रा आएगा। तो यहाँ पर विसर्ग संधि, अयादि संधि, विसर्ग, विसर्ग और यण संधि। तो आप देखते जाइए कि संधियों का प्रकार, सभी प्रकार की संधियां आ रही हैं। इसलिए यदि आपके अभ्यास में, यदि आप मैं देखा होगा कि आपके पाठ्यक्रम में यदि स्वर दिख रही है तो आप ये देखिए कि पाठों के अभ्यास में स्वर, व्यंजन और विसर्ग तीनों आई हुई हैं। मतलब आपके लिए संधियां केवल स्वर ही जरूरी नहीं है, स्वर ही आवश्यक नहीं है, व्यंजन और विसर्ग भी आपको पढ़नी है। अधोलिखित पदेषु विच्छेदम कुरुत, यहाँ पर हमें विच्छेद करना है, वहां संधि बनाई थी और यहाँ विच्छेद करेंगे। तो देखिए अहम अपि एतयोः, यहाँ लिखेंगे, अब वहां भी आपका लिखा हुआ आएगा अहम अपि और एतयोः। आगे देखिए वयो अनुराधा अनुरोधात, यस, तो आप वयो अनुरोधात को आप तो सीधा तोड़ सकते हैं या आप विसर्ग भी लगा सकते हैं। ये पूर्व रूप पर भी जाएगी और विसर्ग पर भी जाएगी। समाना भी जनः जनौ, तो समाना भी समान और अभिजनौ, यहां से टूटेगा ये। खल और वेतत, तो हमने पहले ही आपको पाठ के अंतर्गत बताया था कि ये जो है ये यण संधि के अनुसार जाएगा, तो यण संधि के अनुसार जाएगा। यहाँ पर देखिए आप अहम अपि और एतयो, आपको इसको एक साथ भी तोड़ सकते हो और अहम अपि को अलग अलग भी। फिर वयो वृद्धि उसका आपका पूर्व रूप में भी जा सकता है और विसर्ग में भी जा सकता है, दोनों में बन सकती है, जैसा कि मैंने बताया था समान और अभिजनौ, खलु और एतत्। ये क्यों संधियां टूट रही हैं? आपने इतनी संधियों का प्रयोग कर लिया है, नाइन्थ में भी आपने पढ़ लिया है, टेंथ में भी आप ये देख रहे हैं, तृतीय पाठ प्रथम और द्वितीय में भी आपने संधि तोड़ी है, तो अभी तक संधियों के नियम से आप वाकिफ हुए होंगे, संधि की आपको समझ में आई होंगी, और यदि नहीं आई है तो आप वीडियो देखिएगा, संधि आपको समझ में आएंगी, नियम के अनुसार चलना पड़ता है और प्रैक्टिस के दौरान याद हो जाती हैं। तो आपने देखा कि पाठ में किसने किससे कहा, ये हर पाठ में आ रहा है, मतलब ये आपसे पूछा भी जा सकता है, ये आपके पाठ्यक्रम के अंतर्गत ही है।
अन्वय आपको हर श्लोक का देखना है, क्योंकि अन्वय के रिक्त स्थान भी आपसे पेपर में पूछे जाते हैं और जरूर ही आते हैं। साथ ही यदि देखा जाए तो आपने संधियां देखी, यहाँ पर संधियों का विच्छेद करना देखा और विच्छेद है तो उनको जोड़ना देखा। तो पाठों के अंतर्गत जितनी भी व्याकरण आ रही है तो आपको व्याकरण का कोई भी भाग छोड़ना नहीं है। यहाँ पर आकर हमारा पाठ कंप्लीट होता है व्याकरण के साथ, शब्दार्थों के साथ, अन्वय के साथ, श्लोक के साथ और साथ ही संवादात्मक पाठ ये था। तो पूरा पाठ समाप्त हुआ। अब यहाँ हम कह सकते हैं कि शिशुलालनम् पाठ दसवीं का जो शेमुषी का है, तृतीय पाठ है, ये आपका कंप्लीट हुआ। आगे आने वाले पाठ के लिए भी आप रेडी हो जाइए। आपको पता है कि अब जो पाठ आएगा उस पाठ का भी अभ्यास, उस पाठ के साथ ही जो भी पाठ का पढ़ना होगा वो सब कुछ हमारा कंप्लीट होगा। उसके लिए इंतजार बनाए रखिए, बिल्कुल भी गैप मत कीजिए, क्योंकि यदि हम लाने में गैप नहीं कर रहे हैं तो आप पढ़ने में भी मत कीजिएगा। जितनी जल्दी आप अपना पाठ्यक्रम कंप्लीट करते जाएंगे, रिवीजन के लिए आपको उतना ही समय मिलेगा। तो रिवीजन आपका क्या होगा, कैसे होगा, बहुत ही शानदार होने वाला है ये। तो आप एक एक स्टेप से आगे बढ़ते जाइए Step Up Academy के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में उपस्थित होंगे अगला पार्ट लेकर। Thank you so much.